बिजनस की कुछ खबरों की और हेल्थ और टर्म इंशॉरंस के लिए भरे जाने वाले प्रीमियम पर लगने वाले जीएस्टी से जल्द छुटकारा मिल सकता है माना ही जा रहा है कि 21 और 22 को होने वाले जीएस्टी काउंसल की बैठक में टर्म इंशॉरंस से जीएस्टी हटाने पर फैसला हो सकता है लेकिन केवर टर्म प्लान और 5 लाग तक के हल्थ इंशॉरंस पर ही जीएस्टी को जीरो किये जाने की उमीद है ज्यादा जानकारी के लिए दिली से तरुन शर्मा हमारे साथे तरुन अब्डेट आपके पास क्या है बिल्कुल जीएस्टी काउंसल की बैठक दिसंबर एक्टीस और बाईस को रायस्तान में होने जा रही है और इस बैठक में बड़े फैसले हो सकते हैं यह जो पैसले हैं वो मुस्टी मिडल क्लास को एक बेनफिट देने वाले हो सकते हैं पहला है हेल्थ इंशॉरेंस को लेकर पांच लाख रुपे तक यह आप हेल्थ इंशॉरेंस लेते हैं तो अभी आपको 18% जीएस्टी देना पड़ता है हो सकते हैं जीएस्टी कांसिल यह फैसा ले ले की जो जीएप की रिकमरेशन है कि आपको जीरो जीएस्टी इस पर देना है और सीनियर सीटीजन को पुरी तरीके से जीएस्टी के दाइरे से बाहर रखा जाएगा यह अभी आप हेल्थ इंसॉरेंस लेते हैं तो जबी सीनि को भी मंजूरी जी एस्टी काउंसल दे सकता है तीसरा है और को लेंडिंग स्पेस को लेकर बैंक्स और NBFC मिलकर जो को लेंडिंग करते हैं इसमें अभी 18% जी एस्टी वसूल जाती है लेकिन डिपार्टमेंट और फिनेंशाल सर्विसीज की कमेटी ने रिकमेंड किया है कि यह जो 18% जी एसको ना वसूला जाए अब फैसला जी एस्टी काउंसल का है क्या वो 18% वसूलना चाहती है और नहीं इसका फैसला भी जी एस्टी काउंसल में होगा चौथा बड़ा मुद्धा है रियल एस्टेट की जो जी एम है उनकी रिकमेंडेशन को लेकर पहला है कि अफोर्डेबल हाउसिंग जो है उसका क्राइटीरिया 45 लाख रुपे से बढ़ा का 56 लाख रुपे किया जाए क्योंकि घरों की दाम बढ़ रहे हैं तो उस रिसाब से अफोर्डेबल का जो क्राइटीरिया उसको भी बढ़ाना चाहिए इसी वज़ए से 45 लाख से 56 लाख करने की बात है जिस वज़ए से अब जो जो जी एसा होता है जी एस टी कांसिल इस जी एम की रिकमेंडेशन को मानती है तो अफोर्डेबल हाउसिंग पे जी जो है वो 45 लाख पे अभी 1.5 परसंट लगता है उसको अब वो 56 लाख पे 1.5 परसंट जी एस टी लगेगा तो ऐसे कई मुद्धे हैं जिस पे जी एस टी कांसिल चर्चा करेगा हालांकि जो रेट रेट रेशनाजिशन की जीव है में उसमें एक आम सहमती नहीं बन पा रही है इस व लाउस नहीं करना चाहते इस वज़े से उस जीव में आम सहमती नहीं बन पा रही है लेकिन कई ऐसे मुद्धे हैं जो सीधे तोर पे आपको हमको और एक मिडल क्लास को बैनिफिट पहुचा सकते हैं तो सबकी नजर इस जी एस टी कांसिल पर रहेगी धन्यवाद करेंगे आपका अतरुन पूरी खबर पर जादा अपडेट देने के लिए